आज का ये वीडियो आपके जो कंपार्टमेंट एग्जाम से रिलेटेड डाउट है उसे दूर कर देगा। CBSE बोर्ड एग्जाम जो होते हैं उसमें अगर आप किसी सब्जेक्ट में फेल हो गए या ओवरऑल फेल हो गए तो फिर आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो ईयर रिपीट करो या तो कंपार्टमेंट एग्जाम देकर उसी साल पास हो जाओ। तो फिर कंपार्टमेंट एग्जाम देने का क्या है क्राइटेरिया आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। तो अगर आप फेल हो रहे हैं तो घबराइए मत, CBSE आपको मौका देगी पास होने का और मौका रहेगा कंपार्टमेंट एग्जाम। लेकिन हर फेल होने वाला बच्चा कंपार्टमेंट एग्जाम दे नहीं सकता, इसके कुछ क्राइटेरिया हैं, आइए उस क्राइटेरिया को समझ लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि हम फेल कब हैं और पास कब हैं। ठीक है, तो हम सब्जेक्ट वाइज बात करेंगे। ठीक है, मैं ओवरऑल अभी बात नहीं कर रहा, मैं सब्जेक्ट वाइज बात कर रहा हूं। ठीक है, अगर आपका किसी सब्जेक्ट में टोटल मार्क्स का 33% या इससे ज्यादा मार्क्स आपने ऑब्टेन किया है बोर्ड एग्जाम में तो आप पास हैं। और अगर आपने बोर्ड एग्जाम में किसी सब्जेक्ट में 33% मार्क्स से कम मार्क्स ऑब्टेन किया है तो आप फेल हैं। यानी 33% लाओ या उससे ज्यादा लाओ तो आप पास हो, 33% से कम लाओगे तो फेल हो। तो ये ध्यान रखना, ये 33% है not marks. तो परसेंट आप निकाल सकते हो टोटल मार्क्स से, है ना। तो पास और फेल का आपको क्राइटेरिया पता चल गया। ठीक है, और जब आप फेल होते हो तो आपको ई ग्रेड दिया जाता है उस सब्जेक्ट में। ठीक है, अब बात कर लेते हैं कि फिर कंपार्टमेंट एग्जाम कब देंगे अगर हम फेल हो गए, क्या हमें साल रिपीट करना पड़ेगा? तो इस कंफ्यूजन को आइए दूर कर लेते हैं। अब आपको पता है कि CBSE जो भी रिजल्ट देती है वो बेस्ट ऑफ फाइव सब्जेक्ट के मार्क्स के बेसिस पे देती है। ठीक है, यानी टोटल में आपके पांच सब्जेक्ट होते हैं, अगर छह भी है तो बेस्ट ऑफ फाइव का इंक्लूड किया जाता है, इंक्लूड किया जाता है, है कि नहीं। लेकिन अब बात कर लेते हैं कंपार्टमेंट एग्जाम कौन देगा और कौन है वो बच्चा जिसको अगले साल फिर से बोर्ड एग्जाम देना पड़ेगा। तो अगर आपका किसी एक या दो सब्जेक्ट में फेल हुए हैं, पांच में से या तो आप एक सब्जेक्ट में फेल हुए हो या दो सब्जेक्ट में फेल हुए हो, वो कोई भी सब्जेक्ट हो सकते हैं, है ना। तो अगर आप एक या दो सब्जेक्ट में फेल हुए हैं तो आप कंपार्टमेंट एग्जाम के लिए एलिजिबल हैं। और कंपार्टमेंट एग्जाम के लिए फिर से आपको क्या करना होगा, रजिस्ट्रेशन करना होगा। कंपार्टमेंट एग्जाम जो कि जून जुलाई के आसपास होता है उसे देना होगा, उसे पास करना होगा और फिर आपको एक पासिंग सर्टिफिकेट नया मिलेगा और आप उसी साल बोर्ड एग्जाम पास कर लोगे। लेकिन अगर आप पांच में से दो से ज्यादा सब्जेक्ट में आप फेल हो गए, पांच में से मान लेते हैं तीन सब्जेक्ट में फेल हो गए, चार में फेल हो गए या पांचों में पांचों फेल हो गए, तो आप कंपार्टमेंट एग्जाम दे नहीं सकते, आपको अगले साल फिर से बोर्ड एग्जाम देना पड़ेगा। यानी ये वाला फेल होना बहुत खराब है क्योंकि इसमें मौका नहीं देती है CBSE, आपको ईयर रिपीट करना पड़ता है, अगले साल फिर से बोर्ड एग्जाम देना पड़ता है।
लेकिन अगर आपके पांच में से किसी एक या मैक्सिमम दो सब्जेक्ट में फेल हैं तो आप कंपार्टमेंट एग्जाम देकर उसी साल बोर्ड एग्जाम पास कर सकते हैं, है ना। और आपको एक नई मार्कशीट मिलेगी, क्योंकि पुराने वाले मार्कशीट में तो आपके सब्जेक्ट के आगे ई लिखा जाएगा क्योंकि आप फेल हो, लेकिन जब आप कंपार्टमेंट एग्जाम पास कर लोगे तो एक नई मार्कशीट cbse आपको देती है और उसी साल आप CBSE बोर्ड एग्जाम पास कर लेते हो। तो ये है कंपार्टमेंट एग्जाम देने का क्राइटेरिया। आई होप कि अब आप समझ गए होंगे क्राइटेरिया में क्या डिफरेंस है और कौन वो बच्चे हैं जो कंपार्टमेंट एग्जाम देकर उसी साल बोर्ड एग्जाम पास कर सकते हैं। तो ये वीडियो था आपको डाउट क्लियर करने के लिए। अगर आपकी कोई डाउट क्लियरिंग या कोई डाउट क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें और इस वीडियो को अगर आपने पसंद किया है तो इसे शेयर करें। Thank you so much.